नमस्ते विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गणित एकेडमी इंजीनियरिंग में। तो आज के वीडियो सेशन में हम लोग सिलेबस, वेटेज और सेल्फ स्टडी जो लोग करने वाले हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव एटीसी के लिए, उसी के ऊपर जो है वीडियो सेशन रहेगा। तो अगर आप लोगों ने मेरा डिटेल्ड नोटिफिकेशन वीडियो एटीसी का नहीं देखा है तो ऊपर लिंक अभी आप लोगों को दिख जाएगा, आप उसे क्लिक कीजिए या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आप लोगों के लिए दे दूंगा, आप लोग उसे जरूर देखिए, ठीक है। तो चलिए फिर वीडियो सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो सिलेबस है इसमें दो पार्ट में रहेंगे आपका पेपर। तो पार्ट ए में 60 क्वेश्चंस रहेगा, टोटल 60 मार्क्स के लिए, और इसका जो वेटेज रहेगा ये आपका 50% रहेगा। तो out of this 60 question 20 marks जो है इंग्लिश लैंग्वेज का रहेगा, 15 marks general intelligence and reasoning का, 15 मार्क्स जनरल एप्टी और न्यूमेरिकल एबिलिटी का, और 10 मार्क्स आपका जनरल नॉलेज एंड अवेयरनेस के लिए रहेगा। अब जो पार्ट बी है इसमें आपके 60 क्वेश्चंस रहेंगे maths and physics from your 10th 12th का जो आपका लेवल है उसी से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसका भी जो वेटेज है this will be 50%। तो यहाँ पे टोटल क्वेश्चंस जो रहेंगे आपके 120 रहेंगे, total marks will be 120, that is for each question you will get 1 mark. और यहाँ पे ड्यूरेशन भी जो है इट इज फॉर 2 आवर्स, ठीक है। और मीडियम ऑफ पेपर जो रहेगा इंग्लिश हिंदी यहाँ पे दोनों रहेगा। तो there will be no provision of negative marking, तो यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। तो एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं, जो लोग भी इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो यहाँ पे कोई भी कोचिंग ज्वाइन नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि कोचिंग का यहाँ पे कोई नेसेसिटी नहीं है। मैं स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताता हूं कैसे प्रिपेयर करना है। तो ये वाला जो पार्ट है इसके लिए मैंने सोचा है कि मैं आप लोगों के लिए कंसेप्ट थ्रू क्वेश्चंस लेके आऊंगा, ठीक है, क्योंकि अभी अगर हम इसके सिलेबस को पूरा डिटेल में पढ़ने लगेंगे तो हमारे पास जो है इतना टाइम नहीं है। सो बेटर रहेगा कि हम जो है यहाँ पे डायरेक्टली कंसेप्ट थ्रू क्वेश्चंस, मतलब हम कंसेप्ट को सीखेंगे अलग अलग क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके फिजिक्स और मैथमेटिक्स का 10+2 लेवल का। और अगर आप लोगों को प्रैक्टिस करना है यहाँ पे क्वेश्चंस तो मैं आपको बोलूंगा कि आईआईटी जेई लेवल का बिल्कुल नहीं पढ़िएगा, एकदम सिंपल सिंपल आप लोग जो प्रदीप का फिजिक्स का किताब आता है उसको उठाइए, उससे बस थ्योरी को देख लीजिए। यहां पे आप लोगों को कोई भी डिटेल्ड न्यूमेरिकल्स वगैरह नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो फिजिक्स के लिए मैं आप लोगों को बोलूंगा जो प्रदीप का पुस्तक आता है उसी को आप लोग देख लीजिए, ठीक है। और मैथमेटिक्स के लिए सबसे बेस्ट बुक है हमारा आर डी शर्मा। तो आप लोगों को ये वाले पार्ट का कोई भी टेंशन नहीं लेना है, ये जो है मैं खुद ही आप लोगों का कवर करवा दूंगा थ्रू कंसेप्ट थ्रू क्वेश्चंस। तो डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट हम करेंगे With the help of questions यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं। अब ये वाला जो नॉन टेक पार्ट है ये कैसे हमको कवर करना है, तो इंग्लिश लैंग्वेज के लिए आपके जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर है, चाहे एटीसी का हो चाहे एसएससी का हो, आप लोग इंग्लिश लैंग्वेज उसको प्रैक्टिस कर लीजिए। और जो लोग रीडिंग हैबिट जिनके अंदर है उन लोगों तो मैं बोलूंगा आप इंग्लिश पढ़िए ही नहीं बिल्कुल, ठीक है। एकदम इजी क्वेश्चंस आते हैं, कठिन क्वेश्चंस बिल्कुल भी नहीं आते। और रीजनिंग और एप्टीट्यूड के लिए आर एस अग्रवाल का बुक आता है, आप उससे जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। और जनरल नॉलेज जो रहता है आपका, मैं यहां पे बोलूंगा अगर आप लास्ट थ्री मंथ से पेपर पढ़ रहे हैं देन इट्स एनफ, ठीक है। अगर आप थ्री मंथ से पढ़ रहे हैं, फरवरी से पेपर यहां पे बस आप लोग देख लीजिए तो इतना ही काफी है। और अगर आप लोग ये देखना नहीं चाहते हैं तो यहां पे मैं आपको बता दूं, जो शॉर्ट्स में न्यूज आते हैं उसको आप लोग एक बार रीड कर लेने का कोशिश कीजिए, जैसे कि प्रतियोगिता दर्पण वगैरह आता है या मैगजीन्स आते हैं जिसमें कि न्यूज कंसाइज वे में दिया रहता है, आप लोग बस उसको एक बार रीड कर लीजिए तो ये आपका जो है आसानी से बहुत ही क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे इतना कुछ भी आप लोगों को पढ़ने का जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अगर आज का सेशन आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज सेशन को शेयर जरूर कीजिए, जिससे कि सबसे ज्यादा बच्चे फायदा उठा पाए यहाँ पे, क्योंकि मैं ये कंसेप्ट थ्रू क्वेश्चंस लेने वाला हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। और अगर ये वीडियो सेशन अच्छा लगे तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले सेशन में। धन्यवाद।